प्यारे बच्चों नमस्कार, मैं पंकज यादव आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Pankaj study centre में स्वागत है। इस Video में मैं आपको बताऊंगा 15.1 और 15.1 के जितने भी क्वेश्चन है ना उन सभी का हम धज्जियां उड़ाने वाले हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि prayikta के जितने भी क्वेश्चन है ना बाबू, उन सभी को हम कंसेप्ट के साथ समझने की पूरी कोशिश करेंगे। और मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूं कि इस चैप्टर में जिस बच्चे को डाउट होगा ना, वो डाउट जो है ना दूर दूर तक नहीं भटकेगा। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं और कंसेप्ट के साथ समझने की हम पूरी कोशिश करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि इससे पीछे जितने भी चैप्टर है ना उन सभी को हम समाप्त कर चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर के आप लोग देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो बाबू यहाँ पहला में टोटल आपको पांच गो प्रश्न जो है ना वो दिखने को मिलेंगे। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं। तो पहला कहता है कि निम्नलिखित कथनों को पूरा कीजिए। कहने का मतलब यह हुआ कि इन सभी क्वेश्चन को पढ़ करके जो भी कथन कहता है उनके अनुसार क्या करना है, रिक्त स्थान में भर देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बाबू। तो पहला प्रश्न क्या कहता है कि घटना ई की prayikta अब प्लस घटना ई नहीं की prayikta बराबर क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं बाबू कि एक होता है। आइए आइए अब समझते हैं, कभी-कभी इसको घुमा करके पूछ दिया जाता है तो क्लियर करते हैं बाबू। घटना ई की prayikta कह रहा है, तो घटना ई की prayikta को हम क्या चीज से दर्शाएंगे, तो इसको हम दर्शाएंगे बाबू पीई से दर्शाएंगे। ठीक है, तो घटना ई की prayikta को क्या बोलेंगे, पीई। ठीक है, कभी कभी इसे prayikta हाँ भी बोलते हैं। ठीक है, और ये प्लस है तो हम लिखेंगे प्लस। और घटना ई नहीं की prayikta कह रहा है, तो घटना ई नहीं की prayikta को हम कैसे दर्शाएंगे, तो पी ई डैश से दर्शाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया। तो पढ़ेंगे क्या, prayikta हाँ प्लस prayikta ना बराबर क्या होता है, तो मैंने क्या फिल किया, एक, तो एक के बराबर होता है। अब यहाँ पे समझो कि ये जो डैश देख रहे हैं ना, कभी-कभी डैश को हटा करके आपको ऐसे भी नजर आएगा ऊपर रेकरिंग की तरह। ठीक है, तो ऐसे भी चलता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको एक फॉर्मूला पता चले गया कि prayikta हाँ प्लस prayikta ना बराबर क्या होता है, तो एक होता है। और इसी बात को पहले प्रश्न में दर्शाया गया है और इसे हम सूत्र के माध्यम से बता दिए, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत इस सूत्र से क्या होता है, दो सूत्र और बनते हैं। अगर मैं आपको कहूं कि prayikta ना बराबर क्या होता है तो आप क्या बोलेंगे, तो देखो यहाँ prayikta ना सिर्फ पूछे ना तो क्या बोलेंगे कि ये जो है ना हमारे पास प्लस का बराबर से उधर ले जाएंगे तो माइनस का, तो आइए इसको हम ले जाते बराबर से उधर, तो ये हो जाएगा माइनस का पीई यानी prayikta हाँ। तो अगर हम आपसे पूछें कि prayikta ना बराबर क्या होता है, तो आप कहेंगे सर एक माइनस prayikta हाँ होता है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो ये भी क्लियर कर लिए। अच्छा, अब हम दूसरा चीज क्लियर कर लेते हैं। क्या क्लियर कर लेते हैं कि अब अगर आपसे पूछे कि prayikta हाँ बराबर क्या होता है, तो ये जो प्लस के ना उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो इधर आकर के क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो prayikta हाँ बराबर क्या होता है, तो एक माइनस prayikta ना, कोई दिक्कत नहीं। तो आपने तीन सूत्र देखा, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत, समझ लिया ना भाई, ठीक है। Video को लाइक करते चलना, ठीक है, हम तो ऐसे जल्दी बोलते नहीं है, तो बोल दिए हैं, लाइक कर देना, ठीक है। अब बात करते हैं कि उस घटना की prayikta जो घटित नहीं हो सकती डैश है, और ऐसी घटना डैश कहलाती है। बताइए, कहता है कि उस घटना की prayikta जो घटित नहीं हो सकती है, मतलब ऐसी घटना जो घटबे नहीं करेगा, और जो घटना नहीं घटती है उसे हम क्या बोलते हैं, असंभव घटना बोलते हैं, यानी अनिश्चित घटना बोलते हैं। और असंभव घटना की prayikta क्या होती है बाबू, तो जीरो होती है। क्या होती है, जीरो होती है। और ऐसी घटना क्या कहलाती है, तो असंभव कहलाती है, असंभव। ठीक है, कोई दिक्कत, मैंने फिल कर दिया। तो उस घटना की prayikta जो घटित नहीं हो सकती है वो जीरो है, और ऐसी घटना असंभव घटना कहलाती है। समझ गए ना, कोई दिक्कत। असंभव घटना कह लो या अनिश्चित घटना कह लो, दोनों एक ही बात है। तो ये क्लियर हो गया बाबू। तीसरा हम देख लेते हैं, कहता है उस घटना की prayikta जिसका घटित होना निश्चित है। अब कहता है निश्चित है डैश है, निश्चित है मतलब ये निश्चित घटना है, मतलब संभव घटना है। और संभव घटना की prayikta क्या होती है बाबू, एक होती है। और ऐसी घटना क्या कहलाती है, वही निश्चित या फिर संभव कह लो। तो ऐसी घटना क्या कहलाती बाबू, संभव घटना कहलाती है। कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत मैंने फिल कर दिया। तो तीसरा को भी आपने क्या किया, बेहतरीन तरीके से समझ लिया बाबू। अब हम क्या, क्या करते हैं, चौथा देखते हैं। चौथा क्या कहता है कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की prayikta का योग होता है। क्या होता है, याद रखना बाबू, एक होता है। जब भी एग्जाम में आ जाए कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की prayikta का योग क्या होता है, तो आप कहेंगे एक होता है, कोई दिक्कत नहीं। पांचवा समझिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये देखिए कैसे समझेंगे। कहता है किसी घटना की prayikta डैश से बड़ी या उसके बराबर, कहने का मतलब ये हुआ कि डैश से बड़ी और डैश के बराबर, तो डैश से बड़ी मतलब जीरो से बड़ी या उसके बराबर मतलब जीरो के बराबर होती है, इस, इस बात को ध्यान रखना। तथा डैश से छोटी या उसके बराबर, कहने का मतलब डैश से छोटी या डैश के बराबर, तो बाबू एक से, डैश मतलब डैश में क्या आएगा, एक से, एक से छोटी और एक के बराबर होती है। इस बात को आइए सूत्र के माध्यम से समझते हैं कुछ इस तरीके से कि किसी घटना की जो prayikta होती है ना बाबू, prayikta जो होती है वो जीरो से क्या होती है, तो जीरो से बाबू बड़ा होता है और बराबर भी होता है, है कि नहीं। देखना ये मुंह जिधर घुमा रहेगा वो चीज बड़ा होता है, तो ये मुंह इधर घुमा हुआ है तो ये बड़ा होगा जीरो से, और ये लग गया तो समझाओ कि बराबर भी है, ठीक है। तो prayikta जो होती है वो जीरो से बड़ा होती है तथा बराबर होती है, एवं एक से क्या होता है, छोटा होता है तथा एक के बराबर होता है। इस बात को ध्यान रखना, और यही बात यहाँ पाँच नंबर में लिखा गया है, ठीक है। इसी बात को इस माध्यम से मैंने दर्शा दिया। तो जब भी कोई पूछे कि किसी घटना की prayikta किसके किसके बीच की होती है, तो आप कहेंगे जीरो और एक के बीच ही निकलता है। यानी जब भी आप prayikta सॉल्व करेंगे और उसका जो आंसर आएगा ना, जीरो और एक के बीच का आएगा, या फिर जीरो के बराबर या फिर एक के बराबर, ठीक है। आपने समझ लिया। इससे दो नहीं आ सकता है, तीन कभी आंसर नहीं आ सकता है, माइनस वाला कोई संख्या नहीं आ सकता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, हमेशा जीरो से बड़ा तथा जीरो के बराबर और एक से छोटा और एक के बराबर ही होता है prayikta का मान, ठीक है। तो आपने ये समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कैसा लगा ये पांचों क्वेश्चन, बेहतरीन लगा ना? आइए ना बाबू, अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट मार लो। आइए अब हम दूसरा प्रश्न सॉल्व करते हैं। दूसरा में टोटल यहाँ पे चार प्रश्न दिए गए हैं। तो आइए यहाँ पे सबसे पहले इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित प्रयोगों में से किन-किन प्रयोगों के परिणाम समप्रायिक है, स्पष्ट कीजिए। कहने का मतलब है कि इन चारों में आपको बताना है कि कौन समप्रायिक है, वो आपको स्पष्ट करके बता देना है। तो समप्रायिक का मतलब होता है जहां 50-50 चांस हो। अब इसमें देखेंगे कि जहां 50-50 चांस होगा वो समप्रायिक है, और जहां 50-50 चांस नहीं होगा वो समप्रायिक नहीं होगा। चलिए पढ़ते हैं। पहला प्रश्न कहता है कि एक ड्राइवर कार चलाने का प्रयत्न करता है, कार चलना प्रारंभ हो जाती है या कार चलना प्रारंभ नहीं होती है। बताइए यहाँ पे 50-50 चांस है क्या?
प्यारे बच्चों यहाँ फिफ्टी फिफ्टी चांस नहीं है। मान लो कि कोई कार ड्राइवर है, उसने चाबी लगाया, एक बार चालू किया तो नहीं हुआ, दो बार चालू किया तो नहीं हुआ, तीन बार चालू किया तो नहीं हुआ, चार बार में नहीं हुआ, पांच बार में हो गया कि ये स्टार्ट हो गया। तो भैया जब कार चला रहे हैं तो आप जितना मन है उतना बार चाबी ऐड करके देख चेक करेंगे कि हाँ चालू हो रहा है, हो रहा है कि नहीं। लेकिन यहाँ फिफ्टी फिफ्टी चांस नहीं, जरूरी नहीं है कि एक ही बार में कार जो है वो चालू हो जाएगा, ये जरूरी नहीं है। तो भाई यहाँ फिफ्टी फिफ्टी तो चांस नहीं है, है ना, तो ये संप्रायिक नहीं होगा बाबू, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। दूसरा कहता है कि एक खिलाड़ी क्या है, एक खिलाड़ी बास्केटबॉल को बास्केट में डालने का प्रयत्न करती है। ओ लड़की है ना, तब बास्केट में बॉल डाल डाला क्या है रे, बास्केट में बॉल डाल पाती है या नहीं डाल पाती है, ये आपको बताना है। क्या यहाँ फिफ्टी फिफ्टी चांस है। अब वो जो खिलाड़ी है वो कहती है कि करती है, यानी प्रयत्न करती है, मतलब लड़की है ना, तो वो बेचारी जो लड़की है वो मतलब क्या करती है, बॉल लेकर के बास्केट में क्या करती है, वो डालने का बार बार वो प्रयत्न करती है, है ना। ये जरूरी नहीं है कि एक ही बार में सफल हो जाएगा, है ना। तो मतलब वो जितना मन चाहे उतना बार प्रयत्न कर सकती है कि एक बार में नहीं हुआ, दो बार में नहीं हुआ, तीन बार में नहीं हुआ, कहीं चौथा बार में डाल दिया जाए, है ना। तो यहाँ तो फिफ्टी फिफ्टी का चांस नहीं है, है ना, फिफ्टी फिफ्टी का चांस क्या है, नहीं है, तो इसलिए ये सांप्रायिक नहीं होगा। तो आपने ये समझ लिया कि एक खिलाड़ी बास्केटबॉल को बास्केट में डालने का प्रयत्न करती है ये बेचारी, है ना, तो बास्केट में बॉल डाल पाती है या नहीं डाल पाती है, इसका फिफ्टी फिफ्टी चांस नहीं है, ठीक है। तो भैया ये नहीं होगा सांप्रायिक। अब देखिए तीसरा क्या कहता है कि एक सत्य असत्य प्रश्न का अनुमान लगाया जाता है, उत्तर सही है या गलत। बाबू आप कोई क्वेश्चन को ले लो, अनुमान से आप सत्य मारो या असत्य मारो, है ना, मतलब कोई भी चार ऑप्शन दे दिया, है ना, अनुमान से आपने टिक कर दिया, तो वहां पे तो फिफ्टी फिफ्टी है, या तो सही होगा या तो गलत है, फिफ्टी फिफ्टी है ना। आपने किसी क्वेश्चन का जवाब दिया तो आप सोचेंगे या तो सही होगा या तो गलत होगा, या तो सही होगा या तो गलत होगा, दो ही तो है, यानी फिफ्टी फिफ्टी चांस है। इसका मतलब ये क्या हुआ, सांप्रायिक हुआ, ठीक है। तो तीसरा ये करेक्ट आंसर है। और चौथा देख लेते, चौथा कहता है कि एक बच्चे का जन्म होता है, एक बच्चे का जन्म होता है, वह एक लड़का है या एक लड़की है। सिंपल सी बात है, जब बच्चा जन्म लेता है तो आप वहां पे क्या फिफ्टी फिफ्टी चांस, या तो लड़का ना तो लड़की, या तो लड़का ना तो लड़की, मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस है, तो सांप्रायिक है। क्या है, सांप्रायिक है। लेकिन आजकल कोई जो ज़्यादा एडवांस होगा वो तो अल्ट्रासाउंड करके <laughs> करा के पता कर लेता है कि लड़की है कि लड़का है ना, तो वो कह देगा डायरेक्ट लड़की होगा, या कह देगा लड़का होगा, है ना, तो वो अलग बात है, लेकिन यहाँ चांस क्या है, लड़का है या लड़की है, तो फिफ्टी फिफ्टी चांस है। तो ये सांप्रायिक है, यानी तीसरा और चौथा जो है वो सांप्रायिक है, ये हमारे पास आंसर हो जाएगा, ठीक है इसका। ओके, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू, तो आपने समझ लिया। आइए अगला प्रश्न लेते हैं। आइए अब हम सॉल्व करते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न आपको स्क्रीन पे शो होगा, या आप लोग बुक में रख लेना क्योंकि ये बहुत सिंपल है, इसमें कुछ आपको कंसेप्ट जो है ना वो क्लियर कर देना है, ठीक है। तो पहले हम क्वेश्चन को ही पढ़ लेते हैं। चल क्वेश्चन शुरू हो जा। क्वेश्चन कहता है कि फुटबॉल के खेल को प्रारंभ करते समय यह निर्णय लेने के लिए कि कौन सी टीम पहले बॉल लेगी, इसके लिए सिक्का उछालना, क्या कहता है, उछालना एक न्याय संगत विधि है, क्यों माना जाता है, यानी इसे न्याय संगत विधि क्यों माना जाता है सिक्का को उछाल, क्यों? क्योंकि यहाँ फिफ्टी फिफ्टी चांस है। जब आप सिक्का उछालते हैं या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, जितना बार उछालिए या तो हेड नहीं तो टेल, है ना, या तो हेड आएगा नहीं तो टेल आएगा, तो फिफ्टी फिफ्टी चांस है, यानी सांप्रायिक है, इसलिए माना जाता है इसे न्याय संगत। सांप्रायिक कह लो या फिर समसंभावी कह लो, दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो ये भी कह सकते हो, तो इसका यही आंसर है। तो आप, आप जब इससे पूछेगा कि न्याय संगत विधि क्यों माना जाता है, तो सिंपल सी बात है, सिक्का को उछाला जाता है तो इसे न्याय संगत विधि इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी चांस है, है ना, या तो हेड आएगा ना तो टेल आएगा, तो आप कह सकते हैं कि ये सांप्रायिक है इसलिए, या फिर समसंभावी है इसलिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने तीसरा को समझ लिया, बस इतना ही था और कुछ नहीं था मेरे भाई, ठीक है। आइए ना चौथा प्रश्न ले लेते हैं। चौथा प्रश्न क्या कहता है, आप पहले लिखिए देते हैं। आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक चार और पाँच, इसको हम बेहतरीन तरीके से समझते हैं। यहाँ पे कहता क्या है चौथा प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी घटना की prayikta नहीं हो सकती है। मतलब आपको बताना है कि कौन सी संख्या जो है किसी घटना की prayikta नहीं हो सकती है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि किसी घटना की prayikta कौन-कौन होती है, है ना। जैसे कि आपको पता है कि मैंने समझाया था कि किसी भी घटना की जो prayikta होती है ना वो जीरो से बड़ा तथा बराबर होता है एवं एक से छोटा तथा एक के बराबर होता है। कहने का मतलब जब भी prayikta का मान पूछे तो कहना या तो जीरो होगा या तो एक होगा, या तो जीरो और एक के बीच का ही होगा, ठीक है। तो आइए इसमें से देख लेते हैं कि कौन-कौन prayikta है और कौन-कौन prayikta का मान नहीं है। तो हमको तो नहीं बताना वैसे, तो सिंपल सी बात है, माइनस वाला जो है ना वो कभी भी prayikta का मान नहीं हो सकता है माइनस वाला। बाकी ये दो बट्टा तीन है, क्योंकि तीन से अगर दो में भाग देते हैं तो एक से क्या होता है, छोटा होता है तथा जीरो से बड़ा आता है। आप देख लो ट्राई करके, अगर तीन से दो में भाग देंगे तो भाग ना लगेगा तो हम क्या कर सकते हैं, दशमलव बैठा सकते हैं। दशमलव बैठाएंगे जीरो तो बीस हो जाएगा ना, तो छतरी अठारह कर सकते हैं। फिर क्या है, दशमलव बैठाएंगे यानी दो बचेगा, दशमलव है जीरो तो छत्री अठारह कर सकते हैं, मतलब जीरो दशमलव जो छः आएगा लगभग समझो, तो जीरो दशमलव जो छः आएगा बाबू ये क्या है, जीरो और एक के बीच का ही तो है, है ना। तो जीरो और एक के बीच का है तो ये तो prayikta का मान है, है ना। तो ये किसी घटना की prayikta हो सकती है पहला, लेकिन ये माइनस वाला नहीं हो सकता। पंद्रह प्रतिशत, प्रतिशत हटाओगे तो क्या लिख सकते हो, पंद्रह बटे एक सौ। अब एक सौ से पंद्रह में भाग देंगे तो इसका जो आंसर आएगा जीरो से बड़ा आएगा और एक से छोटा ही आएगा, देख लेना, तो यानी जीरो और एक के बीच का ही इसका आंसर आएगा। तो ये तो prayikta का मान है। जीरो दशमलव सात ये भी एक से छोटा है और जीरो से बड़ा है, ये भी prayikta का मान है। लेकिन ई ससुरा जो है माइनस वाला, माइनस एक दशमलव पाँच, ये जीरो से भी छोट है, तो ये क्या है कि किसी घटना की prayikta नहीं हो सकती है, माइनस इसलिए जीरो से छोट है, है ना। पांचवा सॉल्व करते हैं बाबू, तो पांचवा क्या कहता है जरा यहाँ पे देखिएगा, देखो गौर से। पांचवा कहता है कि यदि prayikta हाँ, तो prayikta हाँ का मान है जीरो दशमलव जीरो पाँच है, तो ई नहीं यानी prayikta ना, ई नहीं का मतलब क्या हुआ कि prayikta ना का मान आपको बताना है। कहता ना कि ई नहीं की prayikta क्या है, यानी prayikta न का मान आपको बताना है। तो आपको पता होगा बाबू कि prayikta हाँ और प्लस में prayikta ना किसके बराबर होता है, तो आप कहेंगे एक के बराबर होता है। होता है कि नहीं, झूठ ना बोलना, ठीक है। तो एक के बराबर होता है। आप देखिए तब prayikta हाँ का मान कहता है जीरो दशमलव जीरो पाँच, तो prayikta हाँ के जगह पे रखेंगे जीरो दशमलव जीरो पाँच हमने रख दिया। आप प्लस में बाबू prayikta ना, ना को ऐसे भी दर्शा सकते हैं, डैश से भी, कोई दिक्कत नहीं, हम तो दोनों तरीके से बता देते हैं ताकि बच्चा सब जो है ना बाद में बउआए ना, है ना। तो ये और बराबर में हो जाएगा एक। अब देखो prayikta न का मान बताना है तो ये यहीं रहने दो, एक है तो एक, ये चलवा को घसीट के उधर ले जाओ, चोट्टा है एक नंबर का, तो ये प्लस का है, उधर लेके जाएंगे तब माइनस का हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो पाँच। कभी कभी कुछ कुछ बोल देते हैं, ठीक है। तो prayikta न बराबर का होता है बाबू, तो एक में से जीरो दशमलव जीरो पाँच को घटाएंगे तो क्या होगा, देखो घटाने का तरीका, देखो एक है और दशमलव के बाद तो कितनों जीरो रखेंगे तो इससे तो फर्क नहीं पड़ता है ना। और घटाना है जीरो दशमलव जीरो पाँच, तो दशमलव के बीच में दशमलव रखो, दशमलव से इधर जीरो, इधर है जीरो पाँच, अब घटा लो, घटाएंगे हासिल ले लेना, उधर दस में से पाँच गया तो पाँच होगा, ये बचा कितना नौ, है ना। और नौ में से जीरो घटाओगे तो कितना होगा नौ है, है ना। और ये बच गया एक तो ले गया तो ये जीरो ना बचा, जीरो में से जीरो गया तो जीरो, मतलब जीरो दशमलव नौ पाँच इसका आंसर आ गया। घटाएंगे तो जीरो दशमलव नौ पाँच, बाबू यह आंसर हो गया मेरे बाबू, सोना मोना टोना, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक छः। तो यहाँ पे प्रश्न क्रमांक छः क्या कहता है, देखिए कि एक थैले में केवल नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं।
मालिनी बिना थैले में झांके उसमें से एक गोली निकालती है, इसकी क्या prayikta है कि वह निकाली गई गोली पहला संतरे की महक वाली है और दूसरा नींबू की महक वाली है। तो आपको आंसर बताना है, बड़ा सिंपल है भैया। आपको पता है कि एगो थैला है, क्या है बाबू कि एगो थैला इस तरीके से और ऊपर से डंडी लगा हुआ है और इस थैले में केवल नींबू की गोली वाली है, यानी नींबू, ठीक है। तो नींबू की इसमें क्या है, नींबू की महक वाली क्या है, गोली है, ठीक है। अब देखिए ये बेचारी जो है कौन है, हाँ मालिनी जो है बेचारी लड़की है, ठीक है। तो मालिनी जो है ये क्या करती है, इस थैले में बिना देखे हुए, इधर देख लिया, बिना देखे हुए इस थैले में हाथ डालती है, है ना। तो हाथ डालेगी तो उसमें से क्या निकलेगा, है ना। तो पहला हम इसको सॉल्व करते हैं, पहला कि संतरे की महक वाली है। अच्छा संतरे की महक वाली, अच्छा बाबू आप बताइए कि क्या अगर हम बिना, आप हो या हम हो या ये बेचारी मालिनी हो, ये बकलोलिया है ना, ये बिना देखे अगर इस नींबू के थैले वाली जो है ना झोला, इसमें अगर बिना देखे निकालेगी कुछ हो तो क्या निकलेगा? अरे नींबू है ना निकलेगा, संतरा की महक वाली गोली कहाँ से निकलेगा? ना ना निकलेगा। ये तो गलत बात है, ये तो अनिश्चित घटना है, ये तो असंभव घटना है, है कि नहीं बताइए। नींबू की गोली यानी नींबू की महक वाली गोली इसमें भरा हुआ है, संतरा की महक वाली गोली कहाँ से आएगा? ना ना आएगा, अनिश्चित घटना है यानी असंभव घटना है। और असंभव घटना की prayikta होती है बाबू, असंभव घटना की prayikta क्या होती है? जीरो होती है। कोई दिक्कत नहीं ना, दिक्कत गर्दा उड़ा दो, ठीक है। हाँ देखिए है दूसरा कहता है नींबू नींबू दोनों चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो नींबू की महक वाली है, अच्छा ये तो निश्चित घटना है। रे भाई हाय नींबू की महक वाली गोली इसमें खाली भरा हुआ है झोला में, हम हाँ आंख से देखे या न देखे, चाहे ऊपर टांग के चाहे नीचे टांग के, तैयो अगर इसमें घुसाएंगे ना हाथ तो नींबुए के गोली निकलेगा। ये तो निश्चित घटना न है, तय हो गया ना, तो निश्चित घटना है। तो निश्चित घटना की prayikta बाबू क्या होती है? रे एक होती है। हो गया ना आंसर है इस क्वेश्चन में कोई दम नहीं ना। चलिए आप लोग लाइक कर दीजिएगा, इसको बनाने में नहीं परेशानी है, इसको लिखने में परेशानी है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक सात। लग रहा होगा कि ये धमकी दे रहा है ना, कुल इसका धमकी छुड़ा देंगे। देखिए सातवां क्या कहता है कि यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थियों के समूह में से दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन न होने की prayikta। देखिए एक ही दिन न होने की prayikta जीरो दशमलव नौ दो है, इसकी क्या prayikta है कि इन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो। कहने का मतलब है कि दो विद्यार्थियों के एक ही दिन जन्म न होने की prayikta ये दिया गया है, जन्म न होने की prayikta. और न होने की prayikta को हम क्या चीज़ से दर्शाते हैं, तो पी ई डैश से दर्शाते हैं ना। और न होने की prayikta कितना दे रखा है बाबू, जीरो दशमलव नौ नौ दो। अब कहता है कि इसकी क्या prayikta है कि इन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो। कहने का मतलब आपसे पूछ रहा है कि दो विद्यार्थियों का एक ही दिन हो जन्मदिन, तो उसकी prayikta आपसे पूछ रहा है। इसका मतलब क्या, prayikta हाँ है, है ना, एक ही दिन हो मतलब prayikta हाँ, तो prayikta हाँ बराबर ये पूछ रहा है ना, उसमें ना था दिया था, prayikta हाँ आपसे पूछा जा रहा है, तो prayikta हाँ बराबर क्या होगा। तो आपको पता होगा सूत्र कि prayikta हाँ और प्लस में prayikta ना, है ना, prayikta ना बराबर क्या होता है, एक होता है। तो prayikta ना के जगह पे हम कितना रख सकते हैं, तो इसको हम क्या करते हैं, prayikta हाँ और बराबर तो बराबर, ये एक है तो एक, ठीक है, प्लस इधर गया तो माइनस का prayikta ना आ गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, prayikta हाँ और बराबर एक में से घटा देंगे क्या, prayikta ना। तो prayikta ना का मान कितना है बाबू, जीरो दशमलव नौ नौ दो है, यही ना prayikta ना का मान। कहने का मतलब एक में से इसको घटाना है, तो एक में से कैसे घटाएं, एक दशमलव जीरो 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 रख दो, क्योंकि एक के बाद दशमलव कितना भी रख दो उसका कोई वैल्यू नहीं है। दशमलव है तो दशमलव के सामने दशमलव, इधर जीरो है तो जीरो रखो, इधर नौ नौ दो, अब घटा दो। दस में से दो गया तो आठ, नौ में से नौ गया तो जीरो, नौ में से नौ गया तो जीरो, ये दशमलव, अब ये हो जाएगा एक, एक तो कैंसिल है उसका, यानी एक तो हासिल दे दिए है ना, तो बचा जीरो, जीरो में से जीरो गया तो जीरो, मतलब आंसर कितना है बाबू हमारे पास, जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ, यही आंसर आया बाबा, ठीक है, prayikta होने की। ओके, तो ये हमारे पास आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू, है ना। तो इसका स्क्रीनशॉट मार लो। अगला प्रश्न लेते हैं। आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक आठ। प्रश्न क्रमांक आठ कहता है कि एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंद है, इस थैले में एक गेंद यादृच्छिक छाया निकाली जाती है, इसकी prayikta क्या है कि गेंद पहला लाल हो और दूसरा लाल नहीं हो। बड़ा सिंपल है, पहले एक थैला बना लेंगे। चलिए बाबू हम एक थैला बना लेते हैं, ठीक है, क्या बना लेते हैं, एक थैला, कुछ भी हो आप लोग समझ लेना। इस थैले में तीन लाल है बाबू, लाल गेंद की संख्या कितनी है, तो लाल जो है बाबू वो तीन है। कितने हैं, तीन लाल है और पांच काली गेंद है। काली गेंद कितने हैं बाबू, काली जो है ना वो पांच है, ठीक है। तो कुल गेंद कितने हुए, तो यहाँ पे जो कुल गेंद हुए ना वो टोटल हो गए पाँच तीन आठ हो गए, ठीक है। तो कुल गेंद आठ हो गए, है ना। अब कहता है कि लाल हो, तो लाल होने की prayikta बाबू, लाल होने की prayikta है ना, तो prayikta, अब ये इसका हम कैसे निकालेंगे, अब देखेंगे क्या कि prayikta बराबर क्या होता है। prayikta बराबर होता है बाबू संभव, संभव परिणाम, परिणाम बटे कुल परिणाम। क्या होता है, कुल परिणाम, ठीक है, परिणाम, संभव परिणाम बटे कुल परिणाम। तो यहाँ पे संभव परिणाम कितना है बाबू, तो संभव परिणाम जो है कहता है कि लाल होने की, तो इसमें संभव परिणाम कितने हैं, तीन है, क्योंकि लाल होना तो यहाँ पे तीन तो है ही है, तो वो संभव परिणाम है। तो लाल होने की जो हम, हम prayikta निकालते हैं तो संभव परिणाम कितने हैं, तीन है। क्यों तीन लेंगे, क्योंकि लाल होने की कह रही तो लाल तो इसमें तीन एगो है, तो तीन ऊपर, और कुल परिणाम, कुल परिणाम कितने, आठ है, तो आठ, तीन बटा आठ हमारे पास क्या हो गया बाबू, आंसर हो गया, ठीक है। दूसरा हम सॉल्व करेंगे, दूसरा कहता है कि लाल नहीं हो, लाल ना हो, तो लाल न होने की prayikta, न होने की prayikta कैसे निकालेंगे बाबू। लाल जब न होता है, जब नहीं कुछ कहता है, तो उसके लिए हम क्या कहते हैं, डैश लगा देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हुआ बाबू, ये हुआ कि prayikta न होने की आपको निकालने के लिए कह रहा है, तो कैसे निकालेंगे, तो बड़ा सिंपल है, आपको पता होगा। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको मिटाते हैं और लिखते हैं लाल न होने की prayikta हमें निकालना है ना, तो कैसे निकालेंगे, आपको फॉर्मूला पता होगा कि prayikta हाँ, ठीक है, prayikta हाँ और प्लस में prayikta ना बराबर क्या होता है, एक होता है, ठीक है। तो हमने देखा था prayikta हाँ, तो prayikta हाँ कितना निकाला था, तीन बट्टा आठ, तो हम लिखेंगे क्या, तीन बट्टा आठ और प्लस में prayikta हमको न निकालना है, तो बराबर ये एक तो एक, हम कैसे निकालेंगे यहाँ से, तो prayikta ना रखो यहाँ पे, है ना, और बराबर में क्या करो, ये एक है तो एक, और देखो ये तीन बटा आठ है ना, प्लस का इधर गया तो माइनस का तीन बटा आठ हो जाएगा। अब घटा देंगे एक में से आठ, तो एक में से मतलब तीन बटा आठ घटाएंगे तो इसके नीचे एक छिपा रहता है। अब देखो एक और आठ का हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे तो आठ और एक से आठ में भाग देंगे ना भाग बाबू, तो आठ होगा, आठ से एक में गुना करेंगे तो क्या होगा, आठ होगा, ठीक है। और माइनस आठ से आठ में भाग दे भागफल एक, एक से तीन में गुना करेंगे तो तीन, तो बराबर क्या होगा, आठ में से तीन गया तो बाबू पाँच होगा, और बट्टे में ये आठ तो आठ, तो पाँच बटा आठ आंसर है ना, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत ये समझ गया ना। तो लाल होने की prayikta तो ये हो गया संभव परिणाम बटे कुल परिणाम, तो तीन बटे आठ निकाल दिए। अब कहता है लाल न होने की prayikta है ना, तो लाल न होने की prayikta आपको पता होगा कि न होने बराबर क्या होता है, है ना। तो ये पता था फॉर्मूला की prayikta हाँ प्लस prayikta ना बराबर एक होता है, तो prayikta हाँ कितना मान निकला था, तीन बटा आठ है ना। अब prayikta न का मान निकालना था, क्योंकि न होने की कह रही थी इसलिए निकाल दिए झटाक से, है ना। तो Video पसंद आए तो लाइक करते चलिए, ठीक है। अगला प्रश्न लेते हैं।
आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक नौ को। तो चलिए नौ को सॉल्व कर लेते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ क्या कहता है कि एक डिब्बे में पांच लाल कंचे, आठ सफेद कंचे और चार हरे कंचे हैं। इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छिक छाया निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल है, सफ़ेद है, हरा नहीं है। बड़ा सिंपल है, कैसे सॉल्व करेंगे आइए हम आपको बताते हैं। बाबू एक डब्बा है, एक हम डब्बा बना देते हैं कुछ इस तरीके से, एक डब्बा बना देते हैं। इस डब्बे में जो है ना पांच लाल है। बाबू लाल कितने हैं? लाल लाल जो है ना पाँच है। उसके बाद क्या है, उसके बाद आठ सफ़ेद है, तो सफ़ेद कितने हैं बाबू? सफ़ेद, तो सफ़ेद है आठ, ठीक है। उसके बाद हरे कितने हैं, तो इसमें जो हरे हैं ना वो टोटल दिए गए चार कंचे, ठीक है। तो कुल कंचे कितने हुए? कुल कंचे बाबू, कुल कंचे कितने हुए? तो कुल कंचे हो गए बाबू कि आठ पाँच तेरह, तेरह और चार सत्रह हुए, तो हम यहाँ पे सत्रह लिख देंगे, कोनो दिक्कत नहीं न दिक्कत। तो ये हमारे पास सत्रह आ गया। अब हम करेंगे क्या यहाँ से, है ना, हम करेंगे यहाँ से क्या, ये तो आ गया कुल परिणाम, है ना, या कुल कंचे कह लो, तो ये तो आ गया। अब निकालना क्या है, पहला लाल है, सफ़ेद है, हरा नहीं है, यही ना। अच्छा हरा नहीं हम देख लेते बुक में, ये हरा ही नहीं है या फिर कुछ और है। नौमा, तो नौमा है, हरा नहीं है, ठीक है, लाल है, सफ़ेद है, हरा नहीं है, इसका निकालना है। तो हम कैसे निकालेंगे बाबू? तो चलिए लाल होने की प्रायिकता हम कैसे निकाल सकते हैं। लाल है तो आपको पता होगा कि संभव परिणाम बटे में कुल परिणाम, तो संभव परिणाम इसमें कितना है, तो संभव परिणाम इसमें कितना है, पाँच है, क्योंकि लाल है तो लाल इसमें क्या गो है, पाँच गो है, तो संभव परिणाम ऊपर जाएगा पाँच, और कुल परिणाम कितने हैं, सत्रह, तो सत्रह, तो पाँच बटा सत्रह ये हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। सफ़ेद है तो इसकी प्रायिकता क्या होगी बाबू, तो सफ़ेद है, सफ़ेद कै गो, तो आठ गो, तो संभव परिणाम आठ गो है, कुल परिणाम कितने हैं, सत्रह गो है, तो आठ को ऊपर कर देंगे क्योंकि संभव परिणाम बटे में कुल परिणाम होता है, तो संभव परिणाम आठ और कुल परिणाम कितना है, सत्रह, ये हो गया। हरा नहीं है, हरा नहीं है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हरा होने की प्रायिकता निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसे हरा नहीं है तो हरा नहीं इसको हम क्या लिख सकते हैं, हरा नहीं इसको हम लिख सकते हैं पी प्रायिकता यानी ई डैश लिख सकते हैं, या ई के ऊपर बार लगा दो, ठीक है। तो इस इतना बराबर क्या होता है फार्मूला, आपको पता होगा कि एक में से घटा देते हैं प्रायिकता हाँ वाला, ठीक है, क्योंकि हरा नहीं है मतलब प्रायिकता ना पूछ रहा है, तो प्रायिकता ना बराबर क्या होता है, एक माइनस प्रायिकता हाँ। तो हम क्या करेंगे बाबू, एक लिखेंगे और प्रायिकता हाँ निकाल लेंगे, तो यानी हरा होने की प्रायिकता आपको निकाल लेना है। तो हरा कितने इसमें चार गो है, तो हम चार लिखेंगे और कुल परिणाम कितने हैं, सत्रह, तो सत्रह लिखेंगे। मतलब ये हुआ कि हरा होने की प्रायिकता हमने निकाल दिया, ठीक है, क्योंकि हमको तो कहता हरा नहीं होने की प्रायिकता निकालने के लिए, तो हरा नहीं होने की प्रायिकता का फॉर्मूला क्या होता है कि एक माइनस के प्रायिकता, हाँ यही ना होता है फॉर्मूला ये, तो इसी पे हम निकाल रहे हैं। तो एक तो एक और माइनस तो माइनस प्रायिकता हाँ, तो प्रायिकता हाँ तो हम निकाले नहीं थे तो हम निकाल दिए चार बटा सत्रह। इसके नीचे एक छिपा रहता है, सत्रह एक एलसीएम लेंगे तो सत्रह, एक से सत्रह में भाग देंगे तो सत्रह, यानी एक से सत्रह में भाग देंगे तो भागफल सत्रह, और सत्रह में एक से गुना करेंगे तो ये सत्रह माइनस के सत्रह, सत्रह में भाग दे भागफल एक, एक से चार में गुना करेंगे तो चार, और सत्रह में से चार घटा दो तो कितना होगा, आ, ये तेरह चार सत्रह ना, चार है या फिर कुछ और है, है ना, हाँ तेरह चार सत्रह, तो तेरह बट्टे में ये कितना हो जाएगा सत्रह, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत है ना, तो ये हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। अच्छा चलिए अगला प्रश्न हम क्या करते हैं तो लेते हैं। आइए अब हम सॉल्व करते हैं प्रश्न क्रमांक दस। तो प्रश्न क्रमांक दस कहता है कि एक पिग्गी बैंक में पचास पैसे के सौ सिक्के हैं और एक रुपये के पचास सिक्के हैं और दो रुपये के बीस सिक्के हैं और पाँच रुपये के दस सिक्के हैं। यदि पिग्गी बैंक को हिलाकर उल्टा करने पर कोई एक सिक्का गिरने के परिणाम संप्रायिक है तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह गिरा हुआ सिक्का पहला पचास पैसे का होगा और दूसरा रुपया पाँच का नहीं होगा। तो आपको निकालना है, ये तो बड़ा सिंपल है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जैसे कि मान लो कि एक पिग्गी क्या है, बैंक है, ठीक है, ये बैंक है, ओके, और इस बैंक में क्या दिया गया है कि पचास पैसे के, बाबू यहाँ पे लिख देते हैं कि पचास पैसे के कितने सिक्के हैं, तो टोटल है एक सौ सिक्के, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक सौ सिक्के कर दिए। उसके बाद जो दिया गया है यहाँ पे वो एक रुपये के, ठीक है, तो एक रुपये के कितने सिक्के हैं, तो यहाँ पे दिए गए हैं पचास सिक्के हैं, ठीक है, एक रुपये के पचास सिक्के हैं और दो रुपये के बीस सिक्के हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दो रुपये के कितने सिक्के हैं, तो बीस सिक्के हैं। और उसके बाद दिया गया है पाँच के दस सिक्के हैं, यानी पाँच रुपये के बाबू कितने हैं, तो दस सिक्के हैं, ठीक है। अब हम कुल परिणाम निकाल लेंगे यहाँ से, तो कुल परिणाम कितना आ जाएगा बाबू यहाँ से, तो कुल परिणाम जो आ जाएगा सबको जोड़ेंगे तो ये जीरो दो एक तीन, ठीक है, तीन पाँच आठ हो जाएगा और ये एक है तो एक, एक सौ अस्सी हो जाएगा कुल परिणाम, है ना। अब यहाँ पे पहला क्या कहता है, पहला जो कहता है बाबू आपसे निकालने के लिए कि पचास पैसे का होगा। पहला क्या कहता है यहाँ पे देख सकते हैं कि पचास पैसे का होगा, तो इसको हम निकाल लेते हैं। पचास पैसे का होगा तो इसको कैसे निकालेंगे कि पचास पैसे पैसे का होने का prayikta या फिर पचास पैसे का होगा, है ना, होगा, यानी इसकी prayikta आपको निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे बाबू, तो इसका देखो पचास पैसे के कितने सिक्के हैं सबसे पहले हम वो देखेंगे। तो पचास पैसे के कितने सिक्के, एक सौ सिक्के हैं। तो हम क्या करेंगे, आपको पता है कि prayikta बराबर क्या होता है, संभव परिणाम बटे में कुल परिणाम होता है, यही ना होता है। तो हमारे पास संभव परिणाम कितने हैं, एक सौ है, तो हम लिखेंगे क्या एक सौ, और बटे में कुल परिणाम कितने एक सौ अस्सी, तो हम लिखेंगे एक सौ अस्सी। काट दो तो ये कट गया। अब ये जीरो से जीरो तो कट गया, ये दस बट्टे अठारह, तो इसको काटेंगे तो पाँच दूनी दस, नौ दूनी अठारह, तो पाँच बट्टे कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत है ना। अब हम क्या करते हैं बाबू, दूसरा देख लेते हैं। दूसरा क्या कहता है यहाँ पे, दूसरा देख लो आप लोग खुद, ठीक है। तो यहाँ पे दस के दूसरा क्या कहता है कि रुपया पाँच का नहीं होगा, यानी पाँच रुपये के नहीं होने की prayikta, है ना। तो यहाँ पे कहता है रुपया पाँच का नहीं होगा, है ना, होगा। तो नहीं होने की prayikta को हम किस तरीके से दर्शाते हैं, पी डैश ऐसे करके दर्शाते हैं, यही ना दर्शाते हैं। तो ये क्या होगा आपसे पूछ रहा है, तो कैसे निकालेंगे हम इसको। तो आपको पता होगा एक फॉर्मूला मैंने बताया था, वो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ लिख देता हूँ कि prayikta, prayikta हाँ और प्लस में prayikta ना, ठीक है, बराबर क्या होता है, तो एक के बराबर होता है, यही ना होता है। तो अब यहाँ पे देखेंगे कि prayikta हाँ प्लस prayikta ना, तो अगर हमें तो निकालना है prayikta ना, क्योंकि पाँच का नहीं होगा इसकी prayikta निकालना है, तो prayikta ना बराबर क्या होगा, तो हम सबसे पहले prayikta हाँ निकालेंगे। तो prayikta हाँ निकालेंगे कैसे, तो पाँच रुपये होने की prayikta हमें निकालना होगा, है ना। तो यहाँ पे देख लो पाँच रुपये के होने की संभव परिणाम कितने, दस है, तो संभव परिणाम दस रख देंगे और बट्टे में कुल परिणाम कितने हैं एक सौ अस्सी, तो हम नीचे लिखेंगे एक सौ अस्सी, ठीक है, हमने लिख दिया। और प्लस में prayikta ना होने की, है ना, तो prayikta ना होने की हमें निकालना है, ठीक है। तो हम यहाँ से आसानी से अब निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे क्या, prayikta ना बराबर एक है तो एक, और ये प्लस का इधर आया तो माइनस का क्या हो जाएगा, दस बट्टा में एक सौ अस्सी। ये जीरो से जीरो कैंसिल, तो एक बट्टा अठारह हो जाएगा। इसके नीचे एक छिपा रहा था ये अठारह, और ये हमारे पास कितना हो जाएगा, एक से अठारह में भाग देंगे तो ये अठारह, मतलब एक से अठारह में भाग देंगे तो भागफल अठारह, अठारह से एक में गुना करेंगे तो अठारह होगा, माइनस अठारह से अठारह में भाग भागफल एक, एक से एक में गुना किया तो एक आएगा, तो अठारह में से गया तो कितना होगा बाबू सत्रह, और नीचे होगा अठारह, तो सत्रह बट्टे अठारह क्या हो जाएगा हमारे पास आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो हमने इसको क्या किया, निकाल लिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब क्या करते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न क्रमांक हम ले लेते हैं बाबू ग्यारह। ग्यारह देख लो, ये बहुत सिंपल है। ग्यारह कहता है, जरा देखो इसको, यहाँ पे ग्यारह कहता है कि गोपी अपने जल जीव कुंड के लिए एक दुकान से मछली खरीद खरीदती है, है ना। तो दुकानदार एक टंकी जिसमें पांच नर मछली और आठ मादा मछली है में से एक मछली यदृच्छा उससे देने के लिए निकालती है। तो देखिए आकृति पंद्रह दशमलव चार, इसकी क्या prayikta है कि निकली गई मछली नर मछली है। ये तो बड़ा सिंपल है। इस क्वेश्चन में है क्या, देखो जरा ध्यान से कि जैसे कि एक जल जीव कुंड है, है ना, एक जल जीव क्या है बाबू, कुंड है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ध्यान से, ठीक है। तो एक जल जीव कुंड में क्या है, नर मछली और मादा मछली दोनों है। तो नर मछली कितने हैं, पाँच है। नर मछली कितने बाबू, नर मछली जो है ना वो पाँच है। और मादा मछली कितने हैं, तो मादा मछली इसमें जो दिए गए हैं ना वो कितने, आठ मादा मछली, तो आठ है। कुल मछली कितने हुए बाबू, तो आठ पाँच तेरह कुल मछली हुए, है ना, कुल, ओके, आठ पाँच तेरह हो गए। अब यहाँ से हम क्या करेंगे बाबू, तो हमें निकालना क्या है, इसमें दिया गया है ना, इसमें निकालना क्या है कि prayikta है कि निकाली गई मछली नर मछली है। तो निकाली गई मछली नर मछली, तो नर मछली की prayikta क्या होगी, नर मछली की prayikta, prayikta बराबर क्या होगा, तो देख लो संभव परिणाम कितने, यानी नर मछली कितने इसमें पाँच है, कितने हैं, पाँच है, तो पाँच, और कुल परिणाम कितने हैं इसमें तेरह, तो तेरह, पाँच बटा तेरह, ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, आंसर आ जाएंगे। कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत बड़ा सिंपल था। क्वेश्चन लंबे लंबे रहते हैं, बस धमकी देता है और कुछ नहीं करता है ये लोग, ठीक है, और क्वेश्चन सिंपल रहता है। आइए ग्यारह तो हो गया, अब बारह देख लेते हैं। अब बारह को हम डिटेल से हम क्या करेंगे, समझ लेंगे, है ना। क्वेश्चन देखिएगा बुआ, क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है कि संयोग के एक खेल में एक तीर को घुमाया जाता है जो विश्राम में आने के बाद, यानी मतलब समझो कि रुकने के बाद, ठीक है, तो विश्राम में आने के बाद संख्याओं एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ में से किसी एक संख्या को इंगित करता है, यानी सूचित करता है समझो। तो देखिए आकृति पंद्रह दशमलव पाँच, ये हमारे पास पंद्रह दशमलव पाँच है। यदि ये सभी परिणाम संप्रायिक हो तो इसकी क्या prayikta है कि यह तीर इंगित करता है, आठ को करेगा या एक विषम संख्या को करेगा या दो से बड़ी संख्या को करेगा या चौथा में है नौ से छोटी संख्या को करेगा। ये तो बड़ा सिंपल है, आइए हम बताते हैं। तो बाबू प्रश्न क्रमांक बारह क्या कहता है, बारह कहता है, देखो सबसे पहले हम तो चित्र बना लेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का राउंड है पहले, और उसमें टोटल आठ खाने हैं, जैसे कि यहाँ से और यहाँ से कितने खाने बने, चार खाने बने, है ना। चार और दो छः खाने, छः और दो आठ खाने हो गए, आठ खाने हो गए। और सभी में नंबर दिया गया है, जैसे कि एक है, उसके बाद इसमें कितना है, दो है, इसमें तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात और ये आठ दिए गए, ठीक है। और इसमें तीरंदाजी जो है ना वो घुमाया जाता है, ओके। तो ये दिए गए हैं। तो हमको सबसे पहले देखना है कि कुल परिणाम कितने हैं। तो यहाँ पे देखो कुल परिणाम तो आठ ही है, एक से लेकर के कितने हैं कुल परिणाम, आठ है, है कि नहीं है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे सबसे पहले कि कुल परिणाम कितने हैं, तो आठ है। कुल परिणाम बाबू, परिणाम जो है ना वो कितने हैं, तो आठ है, ठीक है। अब पहला निकालते हैं। पहला में क्या कहता है आपको निकालने के लिए, आठ को करेगा, यानी आठ आने की prayikta आपसे पूछ रही है ना। तो आठ आने की prayikta, ठीक है। तो आठ आने की prayikta बराबर क्या होगा, तो वही संभव परिणाम बटे में कुल परिणाम। तो संभव परिणाम आठ इसमें कितने बार है, एक ही बार तो है आठ, है ना। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, इसको एक तो लिखेंगे, एक और बट्टे में कुल परिणाम कितने, आठ, तो आठ। ये हमारे पास क्या हो गया आंसर बाबू, ये आंसर हो गया, ठीक है। तो आठ इसमें देख लेना, आठ इसमें कितने बार है, एक बार है, तो हमने एक लिख दिया, ठीक है। और कुल परिणाम कितने, आठ, तो आठ, ठीक है, क्योंकि prayikta बराबर होता है संभव परिणाम बट्टे में कुल परिणाम, तो आठ तो इसमें एक ही बार है, है ना, तो एक बटा आठ आंसर हो गया। दूसरा क्या कहता है हमको, दूसरा इसमें कहता है कि एक विषम संख्या को करेगा, यानी विषम संख्या आने की prayikta पूछ रही है। तो एक विषम संख्या, विषम संख्या, संख्या की prayikta पूछ रही है, संख्या की prayikta बराबर, है ना, तो क्या होगा। तो विषम संख्या इसमें देख लो टोटल कितने, आपको prayikta पता चल गया कि संभव परिणाम बटे कुल परिणाम। तो विषम संख्या कौन कौन है, यहाँ पे एक ये है विषम संख्या, एक दो है ना, उसके बाद तीन, उसके बाद कितने हैं चार, चार गो विषम संख्या है कि नहीं, एक है, तीन है, उसके बाद पाँच है, सात है, ये सारे विषम संख्या है। तो विषम संख्या इसमें क्या हुआ, एक गो, दो, तीन और चार गो विषम संख्या, तो ये संभव परिणाम हो गया। तो संभव परिणाम चार है और कुल परिणाम कितने, आठ है। काटेंगे तो कितना होगा, एक बट्टा दो, तो हमारे पास एक बट्टा दो आ जाएगा विषम संख्या की prayikta, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत है ना। अब हम क्या करेंगे बाबू, तीसरा देख लेते हैं। तीसरा क्या कहता है इसमें, तीसरा कहता है कि दो से बड़ी संख्या को करेगी, यानी दो से बड़ी, दो से बड़ी संख्या संख्या की prayikta आपसे पूछ रही है। तो दो से बड़ी संख्या की prayikta क्या होगी? तो बाबू इसमें देख लेना कि दो से बड़ी संख्या कितने हैं। तो दो से बड़ी संख्या टोटल कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः गो दो से बड़ी संख्या है ना। दो से बड़ी संख्या देखना है, तीन है, चार है, पाँच है, छः, सात, आठ है, तो टोटल क्या गो संख्या? छः गो है ना। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः है। तो संभव परिणाम छः, कुल परिणाम आठ, काटेंगे तो तीन दूना छः और चार दूना आठ कटेगा, तीन बटा में चार, ये हमारे पास क्या आ जाएगा बाबू? आंसर आ जाएगा, है कि नहीं? तो ये हमारे पास आंसर आ गया है ना। अब क्या करेंगे, अब हमको निकालना क्या है, आगे दिया है चौथा में ना, तो चौथा निकाल लेंगे। चौथा कहता है बाबू कि नौ से छोटी संख्या को करेगी, तो नौ से छोटी संख्या, तो नौ से छोटी संख्या निकाल लेते, कोई दिक्कत नहीं। तो नौ से छोटी संख्या की prayikta बराबर है ना, नौ से छोटी संख्या की prayikta क्या होगी? तो देखो नौ से छोटी संख्या इसमें कि जितने भी संख्या सब नौ से छोटी है, तो टोटल संख्या कितने? आठ है। तो हम कह सकते हैं कि संभव परिणाम आठ है और कुल परिणाम कितने? आठ है। काटेंगे तो कितना आएगा? एक आंसर, है कि नहीं? तो ये हमारे पास आ गया। तो ये चारों हमने सॉल्व कर लिया। तो क्वेश्चन नंबर बारह जो है ना वो सॉल्व हो गया, ये आप देख सकते हो, ठीक है। अब जो हम सॉल्व करेंगे ना प्रश्न क्रमांक तेरह, तेरह क्या कहता है जरा देखिएगा। तेरह कहता है कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है, निम्नलिखित को, कहता है क्या है, एक पासे को, यहाँ तेरह देखिएगा कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने की prayikta ज्ञात कीजिए। पहला एक अभाज्य संख्या और दूसरा दो और छः के बीच स्थित कोई संख्या और तीसरा कहता है एक विषम संख्या। बड़ा सिंपल है। सबसे पहले हम जान लेंगे कुल परिणाम, है ना। तो आइए हम तेरह को सॉल्व करते हैं। तेरह हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले बाबू आपको पता है कि कुल परिणाम कितने होते हैं। कुल परिणाम, परिणाम है ना, तो कुल परिणाम जो है बाबू वो पासे में कितने हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है और छः है। तो पासे में टोटल कितने संख्या होते हैं, इतना ही संख्या तो होते हैं, टोटल कितने, छः होते हैं। तो कुल परिणाम कितने हुए, तो कुल परिणाम हो गए बाबू यहाँ पे टोटल छः हो गए, एक से लेकर के छः तक। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम सिर्फ छः, टोटल कुल परिणाम छः हो गया, है ना। अब हमको निकालना क्या है, तो हम जरा क्वेश्चन को देख लेते हैं। पहला में कहता है कि एक अभाज्य संख्या है, तो पहला हम में निकालेंगे एक अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, संख्या। तो अभाज्य संख्या इसमें कौन कौन है बाबू देख लो। तो अभाज्य संख्या है ना, आपको पता है कि इसमें अभाज्य संख्या है जो दो है, तीन है, उसके बाद पाँच है। ये अभाज्य संख्या दो कौमा तीन कौमा पाँच, ये अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या आपको पता है कि वह संख्या जो स्वयं से कटे और एक से कटे, लेकिन एक को छोड़कर एक पर लागू नहीं होता है, ठीक है। तो वह संख्या जो स्वयं से कटे और एक से कटे वो अभाज्य संख्या कहलाती है। तो दो स्वयं से कटता है और एक से भी कटता है, तीन स्वयं से कटता है और एक से भी कटता है, और पाँच स्वयं से भी कटता है और एक से भी कटता है। तो ये तीनों अभाज्य संख्या है। तो संभव परिणाम कितने हुए, तीन हुए, एक दो तीन हुए, है ना। तो इसकी prayikta बराबर क्या हो जाएगी, तो इसकी prayikta बराबर होगी संभव परिणाम बटे कुल परिणाम। तो संभव परिणाम एक दो तीन, तीन है और कुल परिणाम छः है, तो काटेंगे तो कितना होगा बाबू, एक बट्टा दो होगा, तीन दूनी छः, यानी एक बट्टा दो। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू, है ना। आइए अब बात करते हैं तेरह का दूसरा क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। दूसरा क्या कहता है इसमें, दूसरा कहता है बाबू तेरह का यहाँ पे कि दो और छः के बीच स्थित कोई संख्या है बाबू, दो और, है ना, दो और छः के बीच, है ना, स्थित कोई संख्या है, कोई दिक्कत नहीं, स्थित संख्या। तो दो और छः के बीच स्थित संख्या कौन कौन है, तो देख लो दो और छः के बीच तीन चार पाँच है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे तीन चार कौमा पाँच, ये दो और छः के बीच है स्थित संख्या, है कि नहीं। तो संभव परिणाम कितने हुए, एक दो तीन हुए, तो इसकी prayikta बराबर क्या हो जाएगी, तो संभव परिणाम बटे कुल परिणाम, संभव परिणाम तीन है, कुल परिणाम छः है, काटेंगे तो एक बट्टा दो आ जाएगा। तो एक बट्टा दो हमारे पास आंसर आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत, तो ये हमारे पास आंसर आ गया बाबू। अब हम क्या करेंगे, इसका अगला देखते हैं, इसमें आगे क्या कहता है, तीसरा कहता है एक विषम संख्या। तो भैया तीसरा में जो कहता है ना आपको बाबू विषम संख्या, तो विषम संख्या की prayikta क्या होगी, तो आप लोग देख लीजिए इसमें विषम संख्या कितने हैं, एक भी विषम संख्या है, तीन विषम संख्या और पांच विषम संख्या। टोटल कितने संख्या विषम है, एक दो और ये तीन, तीन गो विषम संख्या। तो संभव परिणाम तीन हुआ और कुल परिणाम छः हुआ, ठीक है। तो काटेंगे तो एक बट्टा दो आएगा, यानी तीनों का जो आंसर आएगा एक बट्टा दो, एक बट्टा दो, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो आपने क्या किया, इस तेरहवें प्रश्न को बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं। आइए अब यहाँ पे देखते हैं प्रश्न क्रमांक चौदह। तो यहाँ पे प्रश्न क्रमांक चौदह क्या कहता है कि बावन पत्तों की अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने की prayikta ज्ञात कीजिए। यानी आपको लाल रंग का बादशाह, लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, इन सभी का prayikta आपको ज्ञात करना है। तो आपको तो पता चल गया कि कुल परिणाम कितने हैं। कुल परिणाम यहाँ पे लिख लो, कुल परिणाम, कुल परिणाम बराबर हो गया बाबू बावन, क्योंकि बावन पत्ते कह रहा है ना कि एक ताश की जो गड्डी होती है ना उसमें बावन पत्ते होते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह हम सॉल्व करें, ठीक है। तो कि, <clears throat> कितने होते हैं पत्ती बाबू? बावन पत्ती होती है, ठीक है। तो उसमें से पहला कहता है क्या, पहला निकालने के लिए कि लाल रंग का बादशाह की prayikta. तो बाबू इसका पहला का निकाल रहे हैं लाल रंग की बादशाह का prayikta, तो हम कैसे निकालेंगे, है ना। देखो आप लोग लिख लेना, हम ऐसे ही बता रहे हैं, आप लोग समझ जाओगे, ठीक है। तो लाल रंग की बादशाह का prayikta, तो आपको पता होगा कि बावन ताश की जो गड्डी होती है उसमें लाल रंग का बादशाह कै गो होता है। तो एगो ठिकरी जो होता है वो लाले होता है और एक लाल पान होता है वो लाले होता है। तो ठिकरी में एगो बादशाह होगा, है ना, बस्सा जिसको बोलते हैं, और लाल पान में एगो बस्सा होगा, है ना। तो दू गो होगा लाल पान का बस्सा, तो दू गो जो होगा वो तो संभव परिणाम हो गया, तो संभव परिणाम ऊपर जाता है। और उसके बाद कुल परिणाम, उसके बाद क्या आता है कुल परिणाम। कुल परिणाम कितने, बावन है तो बावन लिख देंगे, ठीक है। काटेंगे बाबू तो इसको क्या आएगा, एक बटा में छब्बीस आएगा। तो एक बटा में हमारे पास क्या आ जाएगा, एक बटा में छब्बीस आंसर आ जाएगा, है ना। तो पहला का आंसर एक बटा छब्बीस हो गया, तो आपने निकाल लिया। अब दूसरा ताश को देख लेना, आपको पता लग जाएगा, है ना। दूसरा क्या कहता है बाबू कि एक फेस कार्ड अर्थात तस्वीर वाला पत्ता। तो समझने वाली बात यह है कि तस्वीर वाला पत्ता कै गो होता है ताश की गड्डी में। तो आपको पता होगा कि जैसे बावन पत्ते होते हैं, कॉल ब्रेक खेलते हैं ना, तो चार ग्रुप होता है, चार ग्रुप होता है कि नहीं, सभी जगह बांटते हैं ना। तो प्रत्येक ग्रुप में फेस वाला पत्ता जो होता है ना तीन गो होता है, एगो गुलमा बेगी बस्सा, ये तीनों जो होता है ना फेस वाला होता है। तो तीनों पत्ता जो है फेस वाला है, तो चार ग्रुप में है, तो चार तिया कितना हो जाएगा, बारह गो फेस वाला पत्ता हो जाएगा, है ना। तो संभव परिणाम कितने हो जाएंगे, बारह परि बारह हो जाएगा। और कुल परिणाम कितने हो जाएंगे, कुल परिणाम तो बावन है, तो बावन। अब इसको काटोगे तो कितना आ जाएगा, तो इसको काट लो, तीन चौके बारह कटेगा और ये कटेगा तेरह चौके बावन, है ना। तो ये आ जाएगा तीन बटे में कितना हो जाएगा बाबू, तेरह हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत, तो ये हमारे पास आंसर आ गया है कि नहीं। तो ये भी आप समझ गए है ना। आइए हम तीसरा देख लेते हैं। तीसरा क्या कहता है जरा देखिए। तीसरा कहता है बाबू लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता। आप बताइए कि लाल रंग के तस्वीर वाला पत्ता कहता है, तो आपको पता होगा कि लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता कै गो होता है, है ना। आपसे अगर पूछेगा कि लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता कै गो होता है तो क्या बताएंगे। तो आइए हम आपको बताते हैं कि लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता कै गो होता है। देखो बाबू, जैसे कि ठिकरी होता है, ठिकरी होता है कि नहीं, तो बाबू ठिकरी भी लाल होता है और लाल पान भी लाल होता है। तो ठिकरी में भी तीन गो लाल रंग का फेस वाला होगा, जैसे कि बेगम होगा, है ना, गुलाम होगा, बादशाह, ये तीन गो क्या होगा, लाल रंग का ठिकरी में भी होगा और लाल पान में भी तीन गो होता है, गुलाम, बेगम, बादशाह। तो टोटल कितने हुए, छः हुए, है ना। तो इसकी prayikta आपको निकालनी है तीसरा में, मतलब लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता क्या है, वो छः गो होता है। तो संभव परिणाम छः हो गया और कुल परिणाम बावन हो गया, ठीक है। तो संभव परिणाम छः, तो भाग देंगे तो कितना आएगा बाबू, तो काट लेना, क्या दिक्कत है, तीन दूना छः काटोगे और इसको छब्बीस दूना काट सकते हो, तो छब्बीस दूना बावन काटोगे तो तीन बट्टा क्या हो जाएगा बाबू, छब्बीस हो जाएगा, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन बट्टा छब्बीस आंसर, कोई दिक्कत नहीं। आइए बाबू अब हम क्या करते हैं, चौथा प्रश्न को हम सॉल्व करते हैं। चौथा क्या कहता है, चौथा में बाबू यहाँ पे कहता क्या है देख लेना, पान का गुलाम है, पान का गुलाम क्या गो, एक ही गो है, यानी लाल पान, लाल पान का गुलाम तो एक ही गो होता है ना। तो पान का गुलाम है, इसकी prayikta क्या होगी बाबू, पान का गुलाम यानी एक, संभव परिणाम तो एक ही है क्योंकि पान का गुलाम यानी लाल पान का गुलाम तो एक ही होता है, एक और बट्टे में कुल परिणाम कितना बावन, तो एक बट्टा बावन आंसर हो जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब हम अगला देखेंगे, पांचवा देख लेते हैं। पांचवा में क्या कहता है देखो, पांचवा में कहता है हुकुम का पत्ता। जैसे कि आप कॉल ब्रेक खेलते हैं बाबू, तो कॉल ब्रेक खेलते हैं तो उसमें क्या नजर आता है, चार ग्रुप होता है, है ना। तो चारों ग्रुप में तेरह गो पत्ता सबका अपना अपना बटा रहता है, तो तेरह पत्ता क्या होता है, हुकुम का पत्ता ना होता है। तो हुकुम का पत्ता क्या गो, तेरह गो होता है, क्योंकि चार ग्रुप में बांटोगे तो आपके पास भी तेरह गो, उसके पास भी तेरह गो, तो तेरह गो पत्ता हुकुम चलाएगा ना अपना अपना। तो इसकी prayikta क्या हो जाएगी, हुकुम की पत्ता जो होती है ना बाबू तेरह, तो संभव परिणाम तेरह और कुल परिणाम बावन, तेरह बट्टे बावन आंसर आ जाएगा इसका, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो तेरह चौका बावन काट दोगे तो एक बट्टा में चार ही तो आएगा, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा, है ना। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, छठा देख लेते हैं। छठा क्या कहता है, छठा बाबू यहाँ पे कहता है कि एक ईंट की बेगम है, ईंट की बेगम क्या गो होती है बाबू, ईंट का यानी ठिकरी का बेगम जो होता है ना, एक गो बेगम में होता है। तो इसकी prayikta तो इसकी prayikta क्या होगी बाबू, सॉरी, एक बट्टा क्या हो जाएगा, है ना, एक बट्टा बावन हो जाएगा, संभव परिणाम एक और कुल परिणाम बावन, तो एक बट्टा बावन ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। बस, तो मैंने ये बता दिया, आप लोग डिटेल में लिख लेना, है ना, सबकी, कि हाँ पहला में ऐसे लिख लेना कि लाल रंग के बादशाह होने की prayikta इस तरीके से, ठीक है, समझ रहे हैं ना आप लोग। तो ये हमारे पास चौदह का सॉल्व हो गया। आइए अगला प्रश्न लेते हैं। तो प्यारे बच्चों इससे आगे जितने भी क्वेश्चन है ना उन सभी को हम अगले पार्ट में ले लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसका पार्ट टू भी बना देंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, देख लीजिएगा। धन्यवाद।